शहरवत जिले के प्रतिष्ठित बीम शाह अस्पताल ने एक बार फिर अपनी बहतर चिकित्सा पद्धती को साबित किया है। इस बार मुंबई से साधना सूरी बहतर इलाज की इच्छा रखते हुए भिलाई के बीम शाह अस्पताल पहुँची जहां उनके मन मताबिक उन्हें उपचार मिला जिसके लिए उन्होंने अस्पताल प्रबंधन सहीद पूरे मेडिकल स्टाफ का धन्यवाद किया है। बीम शाह अस्पताल हमेशा से अपनी बहतर चिकिस्सा प्रणाली के लिए जाना जाता है और अब अन्य दिगर प्रदेशों से भी मरीज अपना बहतर उपचार करवाने के बीम शाह अस्पताल पहुँचने लगे हैं। उनके छोटे सुपुत्र ने अपनी माता जी की परिशानी को अपने फैमिली डॉक्टर आरती साहनीस को बताया और उन्होंने तबकाल उन्हें बीम शाह अस्पताल से संपर्व करने की सलाह दी। जहां पहुचने के बाद साधना सूरी यहां मिलने वाले उपचार से काफी संतुष्ट हुई और यहां के पूरे मेडिकल स्टाफ को बहतर चिकिस्सा परदान करने के लिए दिल से धन्यवाद दिया। वहीं उनके परिजन में भी जिस विश्वास से अपनी माताजी को बीम शाह अस्पताल में उपचार के लिए भरती कराया था वह विश्वास और भी गहरा हो गया। यहां पे बचे यहां पे मेरे को भूब स्टेशन में करवाने में इंट्रस्टर पे लिए तो यहां पे पता कि यह ने तो सर समय के सटिस्फेक्शन हुई क्यूंकि दो अपरेशन ही कट्टे थे इसनें लोग डर रहते कि गाउलग लाईडर भी यूट्रेस्मी रिवोग कर किस तरह से आपको से किस सर ने बहुत कापरेट कियों तो नियुक्त ने आई आज आइए आज आज आप आप यहां जो स्था सिर्ट शुब कामना है क्या वर बीम शास को और किसी आदमी को बताएंगे लोगों को बताएंगे कि हुचा से जुबर ज़रूर कि रूकर कूचे का आपना एक्सपेरियंस यह गरेंगे और उना एक्सपेरियंस तो अच्छा रहा ही है बहुत अच्छा रहा है। अपना छोटा को दो गताएंगे ही। अलोग सुझी अलोग जी यह अपकी मतल है। जी अइप मुंबरी में इन का लाज चल रहा था। अचानक से इनका फोन आए कि मुंबई में संदुश्ट नहीं है यह लाज से तो किस तरह से अप यहां तक कैसे आए बीम शाह सर मेरको रहूल सर को और स्वातिरा माम का रेफरेंस मिला था एक फैमिली डॉक्टर है हमारे उन से और मैंने आके सर से मिला होस्पिटल देखा रूम्स होगर में पहले देखके गया फिर मैंने ममी को बोला कि आप आजो क्योंकि यहां पर सब बहुत कुछ है टेक्नोलोजी के बीएंशा इस्पितल बड़े शहरों के बड़े बड़े होस्पिटल को टक्कर देने के लिए तैयार है सर बहुत हद तक तैयार है मैं यह बोलना चाहूँगा क्योंकि एक्ट्रिक है मेरे फादर अभी पास्थ हो गया है तर बुन के चक्तर में मैं बड़े-बड़े मैतान तकर देने के जो डॉक्टर्स हैं जो श्टाफ्स हैं जब तक आपकी ममीजी यहां पर रही है इंक पांस दिन रही है कैसा रहा इनके साथ बहुत अच्छा एक्स पीर है साथ उन्होंने कुपाद को प्रपेट किया है एनि टाइम कोई भी कि हम लोग और जो पर टाइड उन्होंने भी बहुत अच्छे से बॉक्रेट किया जिसकी वज़े से यह दोनों ऑपरेशन एक साथ करना काफी मुश्किन नजर आ रहा दा फिर प्रबंधन और डॉक्टरों की टीम ने एक साथ बैट कर सला मश्वरा करने के पस्चात ऑपरेशन कर दिया और वह भी बिल्कुल सफल रहा साधना सूरी के भरती होने से लेकर अ अस्पतार के मेडिकल डारेक्टर डॉक्टर जय तिवारी एवं मेडिकल सुप्रिडेंटेंट डॉक्टर राहूर सिंग सहीत इस तरी रोग विशेशग्य डॉक्टर स्वाती राय ने ने निउस टीम को दी पेशेशंग था नाम साधना सूरी थी बास्अ साल की महिला थी और उनको पेड़ दत की शिकायट थी और उनको विजाइनल गेजिग ज़ए ओप्रनों एवं पोटी रहती थी रहने वाली मुंबई की थी लेकिं उनने बीमशाह आस्पिडल पे काफी उनको विश्वास था तो यहां दिखाने आई और जिस इस्विति में आई थी उनका जो है यहां के सर्जन ने जो है सर्जरी प्लान किया और उसी बद जो है इंका जो है हिस्टक्तामी भी साथ में प् पाहुल सिंग और हमारे हां की गैनेकलोजीज जोकर स्वाती इन दोमों ने ये किया कि साथ ही साथ जो है इनका गॉल बेडर भी रिमूब किया जाएगा और बच्चे दानी का भी रिमॉल होगा इस तरीके की जो सर्जरिय है बहुत कम देखने में आती है कि एक सिंगल सेटिं उसन जो है ने जो है मैनेज किया तो काफी कोंवलिकेटेड चीज़ को जो है बढ़े अच्छेसे मैनेज करके सबलता पूरट किया पेंजू डिसचार्ज हो गया और डिसचार्ज होने के बाद फॉलॉप में और और ओर पेंजू आ चुका है तो मैं इस सबका स्टेज जो है बियम शाह हॉस्पिडल के जो कर्मत सर्जन हैं डॉक्टर से हैं मैंडम स्वाती और दॉक्टर राहूर दॉक्टर तन्मेज एंचेस फिजिशन इनको देना चाहूंगा और इस तरीके की जो और कॉम्टिकेटर सर्जईरी दिलाई में बहुती कम होती है जो बियम शाह इसके लिए काफी प्रसिद है इस तरीके की ओटी टीम है हमारे हाँ की ओटी टीम जो है काफी टेंड श्टाफ है तो मैं यह हूं नीग तो इसमें पूरा सरी का संबले सहवग तो इसके लिए हम लोगों को बहुत ही जाजा संतुष्टी है कि हम लोगों की सेवा कर पा रहे हैं और आगे भी इसी तरीके से जो है हम समाज में अपना सायोग देते रहेंगे समाज की सेवा कर दे रहेंगे जी हां साधना सोनी जी का केस था जिनके महावारी के बाद से ब्रीडिंग की समसर हो थी साथ के पित्ती थेंगे पत्री भी थी तो वह चाहते हैं कि हमारा दोर्मा ऑपर्शन अगर दोर्जी पद्धिति से यहां हो जाए तो वह ज्यादा खुश रही बजाए इसकि कि उनको बार वर मुंबई से यहां आना पड़े तो हमने उनके लिए उनको तयारी किया प्रिपेर किया तो उनको सांस की दमा के बीमारी भी जो पिछले एक महने से उससे जूज रही थी एनस सटीस डॉक्टर नीरेज की मदद से और शाती की मदद से हमने उनका ऑप्रेशन किया औ और लगभर डेट से दो हिंटा में हमने दुरी बग्दिती से पित्ती की थैली का और बच्चे दानी कर दोनक ऑपरेशन सप्वल पूर्वक कर दिया और ऑपरेशन के बार उनको पेशिक मोद कड़ी का ब्रीधिं पॉलम हुई थी इसके लिए हमने उनको आईसी में रखा दो दिन उसके बाद पांचोन मरी कुई तरह से स्वस्थ होगे चला गया और आग मरीश हमारे पास आया है बहुत खुशी-खुशी चलते पर देखुश से आया है सारे इसके समने काट दिया है और वो पुशी दिनों में यहां से फिर मूम में जाने का प्लान कर रहे है सर छहां से बहुत सारे मिरकल अ़ी सक्ते हैं जो कहीं महीं होता हो आपके हाँ होता है तो क्या मतर्ट कैसे मधह एंहां के जो संसादन है जो आधिनी कुपकरन है उसे और मे Matter किस दासर से सपोर्ट मिला रहा मैने मिलेंस सपूर्ट है कि कम से कम पैसों में अकर इलाज होता है तो करिए ताकि मरीज यहां से एक यह लेसन लेते जाए कि हम अपना जो भी इलाज कर रहा हैं पुरा इंसानियत से कर रहा हैं कम खर्चे में अच्छा उप्चार दे रहा हैं और डूसी चीन जो आई सीव का और ओटी की जो ती हमारी वह बहुत स्टॉंग थी जोनों ने इंट्राइब मताँ ओपिसिन दौरान और पोस्टाइब मताँ ओपिसिन के बाद मरीज का भखुभी ख्याल लगा टाइम इसका सेट्वेशन में इंटेन किया ऑक्सीजन का जो भी रिवार्मेंट था वह प्र तरिक से दिया गया और प साधना सूरी जो कि मुंबई ली निवासी हैं वहां उन्हें पोस्ट मिलो पॉसल ब्लीडिंग मतलब की महावारी जाने के बाद बार बार रखकर इसाव होना हर तीन महने के अंतरा हुए जो कि उनका इलाज वह वहां करवा रही थी मुंबई में पर उन्हें संतुष्टी नहीं मिली तो उन्होंने अपने रिष्टेदारों के द्वारा बिलाई में संपर किया डॉक्टर आर्थी सहाने से और उनके माधियां से ये मरीज मिसिस साधना सूरी हम तक पहुंची जाज के दोरान हमने पाया कि मरीज को बच्चतानी में तो प्रॉब्लम ठी ही साथ में पित की थैली में भी पत्ली पाई गए थी जिसका हमने सफलता पूरवक दूर्भिन पदती के द्वारा गर्भाशय का ऑपरेशन तथा पित की थैली का ऑपरेशन एक साथ किया मड़म अभी मरीज किस कंडिशन में है मरीज आज पून्ता स्वस्थ है आज मरीज का हमने टाका भी खोरा है और मरीज चलते हुए हसी खुशे अपने घर चली गए है बीमशा अस्पताल अपने बहतर चिकित्सी प्रणाली के लिए अपने शहर जिले और प्रदेश सहीद अब अन्य दिगर प्रदेशों में भी पहचाना जाने लगा है और अन्य प्रदेशों से मरीज अपने बहतर उप्चार के लिए भिलाई शहर के इस बीमशा अस्पताल में आने लगे है और यह सब संभव हो पाया है अस्पताल प्रबंधन की दूरदर्शिता और अस्पताल के सर्वस्रेश्ट डॉक्टरों की टीम सहीद मेडिकल स्टाफ की वज़े से यह अस्पताल प्रबंधन आदुमिक उपकर्णों से सुसज्जी थै जिसकी वज़े से यहां आये मरीजों को बहतर से बहतर उपचा बिल पा रहा है क्रेंड एसीन डियूस के लिए भिराई से संतो शर्मा की रिपोर्ट